दोस्तों क्या आपके भी पोर्टफोलियो में लाल दिखाई दे रहा है क्या आपका पोर्टफोलियो भी रेड में पड़ा हुआ है क्या आप भी लॉस में इस वक्त बैटे हैं आप देख रहे होंगे कि निफ्टी उपर से 10 से 11 परसंट तक के करेक्ट हो चुकी है अब यहां से क्या हो सकता है एक रिटेल जो निवेशक होता है एक जो रिटेल ट्रीडर होता है वो बिलकुल मैं हूँ या आप हो बिलकुल खरगोश की तरह होता है बिचार हमेशा पीसा जाता है हमेशा दोड़ बाग जदो जहद जुस्त जू उठांग पठांग उचल कूद मचाता हुआ आखिर लास में उसे जो है शिकारी धर्दा पोचता है उसे शिकारी पकड़ ही लेता है क्योंकि उसका माइंड सेट दुरूस्त नहीं है आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये समचाने वाला हूं ये सिखाने वाला हूं कि किस तरीके से ऐसी मार्कीटों के अंदर जब मार्कीट में बहुत ज़्यादा करेक्शन आया हो मार्कीट के अंदर बहुत बड़ी सुनामी आई हो आप अच्छे से काम करके भी पहतरीन मुनाफ़ा बना सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं इस से पहले मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद कहना चाहत देता हूं लेकिन आप लोग मुझे इतना ज्यादा प्यार देते हो इतनी ज्यादा रिस्पेक्ट करते हो और इतनी ज्यादा इजद करते हो कि आप लोगों ने अपनी मेहनत से अपनी लगन से इस चैनल पर 22,000 सब्सक्राइबर जो है बना दिये हैं हमारी फामिली जो यू ठीखोशी में मैं एक बहुत ही important announcement करूँगा जैसा हमारा swing trading का और ETF का दिवाली offer मात्र 1600 रुपे में आपको swing trading program और मात्र 1600 रुपे में ETF trading का program हम दे रहे थे आज 26 तारिक रात में 12 बजे इसकी validity खतम होने वाली थी लेकिन 22,000 सब्सक्राइबर आप लोगों ने पहुचा दि दीवाली के दिन तक रात में बारा बजे तक ये वैलिड रहेगा ओफर जभी भी आप इन्रॉल करें इस जो वैलिड ओफर की तुरुप इन्रॉल करें तो आज हम ये चर्चा करने वाले हैं कि जो मार्केटें गिरती हैं तो एक रिटेल निवेशक एक रिटेल ट्रेडर मैं और आप हम लोग जितने छोटे ट्रेडर हैं वो घबरा क्यों चाते हैं और जब मार्केटें चड़ना शुरू करती हैं तो हम जो है बहुत जादा जो है लालच में क्यों आ जाते हैं, बहुत ज्यादा हमारे अंदर लालच क्यों पैदा हो जाता है, इस विशे में हमाज चर्चा करने वाले हैं, हमारे अंदर इन्हेरेटेंट जेनेटिंग कोडिंग इस तरीके सी की गई है, जेनेटिकली हमें इस तरीके से बनाया गया है, जो मार बुक करके भाग लेते हैं और यही वजा है कि हम continue loss करते रहते हैं loss करते रहते हैं और यह retail जो एक mindset है यह बहुत अच्छे से वो शिकारी जानते हैं जो हमारा और आपका शिकार करते हैं इस जंगल के अंदर इस market के जंगल में जो बड़े शिकारी है उन्हें अच्छे से पता है कि जो छुटे मुटे खरगोश है उनका क्या हाल होगा और वो किस तरीके से काम करने वाले हैं तो वो बराबर जानते हैं सही तरीके से जाल बिचाते हैं और हम लोगों को trap करते हैं आज इस trap से निकालने के लिए मैं आपके पास दो ETF लेकर आया हूँ इस दो ETF में अगर आपने proper मेहनत की आपने सही तरीके से इसको समझ लिया तो आप ये जान जाएंगे कि ऐसी मार्केटे जब गिरती हैं तो किस तरीके से आपको काम करना होता है तो माल लो माल लो आपके पास 5000 रुपे हर महीना डालने के लिए हैं मार्केट कहा है उसका टेंशन न लो हम अधर भी जो है इस वक्त बहुत बढ़ियां डिसकाउंट चल रहा है लगबक 10 से 12 परसंट के डिसकाउंट में वह एटीओ मिल रहा है काम किस तरीके से करना है स्ट्राइजी क्या रहे कि मैं बताऊंगा सबसे पहले दोनों एटीओ का नाम सुन लो दोनों के फंटामेंटल अधर के इसकाउंटल है उसको शामिल किया गया है और जैस आपको पता है कि ये एटीओ तो हम बाय और सेल कर सकते हैं बिलकुल जो है स्टॉक्स की तरह ये मिचल फंड की तरह से और स्टॉक्स की तरह हमें जो है मुमेंट देता है तो निफ्टी बीस का जो इस वक्त प्रा AUM है 34,000 करोड के आसपास है बहुत बड़ा asset under management है 23.45 का P है 0.04% के आसपास expense ratio है जो के बिल्कुल भी negligible है और 28% का एक साल का return इसने बना कर दिया है अब चलते हैं दुसरे ETF का नाम सुनते हैं उसके fundamentals देखते हैं दुसरे ETF का नाम है bank bees जी हाँ दोस्तो banking sector के private sector की जो दिगज कमपनिया है उसको इसमें शामिल किया गया है और इस ETF को बनाया गया है इसका अगर price देखे तो इस वक्त 522 के आसपास available है 560 के आसपास का top बना कर आया है लगभग 10% के discount में ये भी कम ज्यादा available इस वक्त मिल रहा है काम कैसा करना है ब पी जो है दोस्तो 14.66 है बहुत ही कम पी इस वक्त यह है अवेलेबल है और expense ratio 0.19% के आसपास का है और यहां पर return देखे तो 20% के आसपास का return यहां पर बना के इसमें दिया है अब काम किस तरीके से करना है अगर आप 5000 हर महीने continue डालते हैं 2 साल तर तो आप देखेंगे कि आ और बढ़िया return बनकर आ रहा है इंडेक्स है यह major इंडेक्स है broader इंडेक्स है कभी भी zero नहीं होने वाले हैं इस बात को आप द्यान में रखिएगा long term में अगर आप देखे तो निफ्टी ने 13-16% के बीच का on average bank निफ्टी और निफ्टी ने बना के दिया है तो यह अपने लाखो रोपे बड़ी असानी के साथ बड़ी शांती के साथ बन गया है तो irrespective of market कहां जाने वाली है market कहां भाग के जाएगी यह सब बातों की चिंता करने से बढ़िया है क्या market में participate हो अपने पैसे को तोड़ तोड़ कर धीरे धीरे sip mode में लगाते जाओ और long term में आपको बहुत बढ़ी है मुनाफ़ा यहां मिलेगा तो वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करो कोई मन में सवाल हो तो जो है comment में पूछो और अगर आपको free technical analysis का course करना है तो हमारा जो प्रोग्राम है उसका WhatsApp का ग्रूप का link नीचे आपको description box में request डालो आपकी request को accept किया जाएगा और उसको group में आप शामीर हो जाओगे और हर हफते आपको free में बिल्कुल free में जी हां इसका लोग 10,000, 12,000, 9,000 प्रोग्राम का charge करते हैं वो प्रोग्राम आपको बिल्कुल free में live zoom पर session लिया जाएगा आज की दिन हमारा एक free प्रोग्र प्रोग्राम था आज की दिन हमारा एक free प्रोग्राम था जिन्होंने जोइन किया उन्होंने जो है उसका फायदा उठाया आपको consistent जो हम जो है technical analysis का जो course है बिल्कुल free में पढ़ाने वाले हैं अगर आपको swing trading और ETF जोइन करना है तो 3000 का ये प्रोग्राम, 3000 का ये प्रोग् तो वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर सब्सक्राइब करो चैनल को अपने दोस्तों तक शेयर करो एक disclaimer था अगर आपको buy या sell करना है bank बीज या nifty बीज अपने financial advisor से राय मशुरान लेके काम करिएगा मेरी तरफ से कोई भी buy sell recommendation नहीं है मैं कोई भी से भी registered advisor नहीं हूँ तो मिलते हैं दोस्तों अगली प्रोग्राम में अगली उडिसा तब तक कमाते रहें खुछ रहें अपना और अपनी फैमिलिया ख्याल रखे और अपने पैसों का भी ख्याल रखे